हेलो आकृति, कैसी हो? कब लौटी कोलकाता से?
हाय मिलिंद, ठीक हूँ, बस कल सुबह ही लौटी हूँ। और देखो, लौटते वक्त तुम्हारे लिए गिफ्ट भी लाई हूँ।
अरे इसकी क्या ज़रूरत थी। वैसे मेरे अनुमान के हिसाब से ये तो जूट का प्रोडक्ट लगता है।
सही कहा तुमने, जूट का ही प्रोडक्ट है, कितना खूबसूरत है ना।
हाँ वो बात तो है, पर ये क्या आकृति, ये तो काफ़ी महंगा है।
अरे दोस्ती में कीमत क्यों देखते हो?
बात कीमत की नहीं है, बात दोस्ती में कीमत की नहीं है। जूट की प्रोडक्शन तो हमारे बिहार राज्य में भी होती है और ऐसी वैसी नहीं, हमारा बिहार राज्य पूरे भारत में तीसरे स्थान पर आता है जूट की खेती में।
तीसरे स्थान पर आता है, इतनी खेती होती है, फिर भी मुझे तो मार्केट में ऐसा कोई सामान नहीं दिखता।
जी हाँ। वो इस वजह से क्योंकि हमारे राज्य के
माइक ऊपर कर लो प्लीज। हाँ।
वो, वो इस वजह से क्योंकि हमारे राज्य के कि, किसानों में जो दूसरे राज्य में कम दामों में रॉ मटेरियल बेच दिया करते हैं।
दूसरे राज्यों में कम दामों में क्यों बेचते हैं? अगर अपने ही राज्य में प्रोसेस हो जाए तो ज्यादा दामों में बिकेगी।
पर यहाँ प्रोसेस करने के लिए फैक्ट्रियाँ ही कहाँ हैं?
कैसी बात करते हो, हमारे राज्य में कुल चार फैक्ट्रीज हैं। मधेपुरा, सहरसा जैसे जिलों में बहुत सारी फैक्ट्रियां हैं।
वो बस कहने को चार फैक्ट्रियाँ हैं, लेकिन एक्टिव में सिर्फ तीन ही है और उनमें भी सिर्फ बोरा और रस्सी बनाए जाते हैं।
अच्छा, तो यदि बंद पड़ी मिले दोबारा चालू हो जाए और पुराने तकनीक से जो काम कर रही है वो आधुनिक तकनीकों से काम करे तो हमारे राज्य में काफी मुनाफा हो सकता है।
हाँ ये बात तो है, पर सिर्फ इतने से नहीं होगा, हमें कुछ मार्केटिंग प्लेटफॉर्म भी देना होगा।
हाँ, अगर मार्केटिंग प्लेटफॉर्म मिलेगा तो सेलर को ज्यादा मुनाफा होगा और ज्यादा सामान मार्केट में आ सकेगा।
हाँ ये बात भी सही है, लेकिन जब अगर हमें कुछ एडवर्टीजमेंट या अवेयरनेस भी फैलाना होगा लोगों के बीच में।
हाँ, अगर लोग जूट का प्रोडक्ट खरीदने के लिए उत्सुक होंगे तो प्लास्टिक बैग्स को छोड़ जूट का इस्तेमाल करेंगे और हमारे पर्यावरण के लिए भी काफी बेहतर होगा।
हाँ जूट एक बायोडिग्रेडेबल और इको फ्रेंडली प्रोडक्ट भी है।
बिल्कुल, और यदि दूसरे राज्यों में जूट का मार्केट आकर्षण का केंद्र हो सकता है तो हमारे बिहार राज्य में क्यों नहीं हो सकता?
ये बात भी सही है, पर अब सरकार के पास तो हजारों काम होते हैं, सिर्फ एक जूट थोड़ी ना है बिहार के ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए।
ये बात तो सही है, सरकार के पास बहुत सारे काम है, तो क्यों नहीं यूथ एंटरप्रेन्योरशिप को थोड़ी सी सरकारी कामों में सुविधा दे दी जाए। सिंगल विंडो सिर्फ कागज पर नहीं, वाकई में लागू कर दी जाए तो यूथ एंटरप्रेन्योर्स का साहस बढ़ा रहेगा और जो jute industry को थोड़ा आगे ले जा सकता है।
बिल्कुल सही। अगर स्मॉल स्केल प्रोडक्शन करने वाले प्रोड्यूसर को अगर सरकार इनिशियल स्टेज में ही कुछ सहयोग दे दे तो भविष्य में वे उन्हें लार्ज स्केल प्रोडक्शन करते हुए हम उन्हें पाया जा सकते हैं।
हाँ, और जब इंडस्ट्री का विकास होगा तो हमारे बिहार में एम्प्लॉयमेंट और इनकम ग्रोथ भी काफ़ी ज़्यादा होगा और हमारे बिहार का पूरा डेवलपमेंट हो सकेगा। धन्यवाद।
धन्यवाद।